हेलो गाइज विल्कम तो मैं यूटूब चैनल आर्किटेक्ट आ रिया आज हम प्लान लिखेंगे 24 फीट बाइ 40 फीट यानि 24 फीट बाइ 40 फीट का घर का नक्षा यूकि हमारा सी फ्रंट साइट से ओपन है यानि हमारा वेंटिलेशन के लिए सी फ्रंट में हमारा दोर है सा साइट भी घर है ओके सो गाइज यह प्लान है हमारा ग्राउंड फ्लोर का नेक्स्ट टू 3D वीडियो में आपको मैं फर्स फ्लोर और इसका एलेवेशन भी दिखा दूंगा तो गैस नेक्स वीडियो भी देख लेना तो यह वीडियो स्टार्ट करते हैं इसका जो हमारा ल फीट के दोर से अंदर गये है तो हमारा हॉल है उसका साइज है 11 फीट वा 11 फीट 6 इंच का मिलकुल कॉफेक एक कॉमन साइज है हमारा ओके और इसके हॉल के वेंटिलेशन के लिए हमारा यहां 4 फीट का विंडो प्रोवाइड़ है नेक्स्ट वीडियो में आप 3D वीडिय अराम से किटेन रहेगा ओके यहां पे हॉल के बाजू में मैंने 7 फीट की एक वाल दी है जो कि किटेन को और दम बिल्कुल पॉफेक करेगा आपको नहीं रखना है तो आप यहां पे एक फरनीचर का रख सकते लेकिन आप वाल का रखे तो काफी बैटर रहेगा इसके वें हमारा 8 feet by 8 feet का है और इसके वेंटलेशन के लिए हमने यहां पे एक चोटी विड़ो 1 feet 6 inch की प्रवाइड की है क्योंकि हमारा घर बढ़ा है तो हमको डाइनिंग एरिया भी प्रवाइड करना पड़ता है क्योंकि हॉल से बिल्कुल एकसेसिबल है और किचिन से बिल्कुल ए है और हमारी यह 6 feet है जो कि हमारे यहां से गई उपर और यहां उपर जो डॉटेड लाइन है मिन्स यह हमारी उपर साइड है नीचे हम स्टोरेज बना सकते हैं ओके नौ स्टेर्स के हम आगे जाए तो 2 feet 6 inch के दोर से हम एंटर करते हैं WC पार जिसका साइज है हमारा 7 feet 6 inch by 7 feet 7 feet 6 inch by 5 feet 6 inch क्योंकि हमारा common toilet bathroom है जो कि पूरे घर के लिए accessible use हो सकता है इसके ventilation के लिए हमने यहां विंडू प्रवाइड की है जो कि 1 feet 6 inch है और यह विंडू के उस तरफ जो हमारा WC plus बात है और उस तरफ हमारा OTS provided है यानि open to sky जिसका जो size हमारा 7 feet 6 inch है और जो इसका breath है व आपको यहां पर अगर आप वाल रखना है तो वाल रख सकते हैं और नहीं रखना है तो भी कलेगा कोई समय प्रॉब्लम नहीं है मैं इसके open to sky है 3D वीडियो में आपको और clear हो जाएगा जनी ventilation के लिए बिल्कुल पॉफेक्ट है और इसके ventilation के लिए हमने यहां पे 4 feet का window प पन होता है तो आपके air के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगा लाइट के लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा पर इतना जाता प्रॉब्लम नहीं होगा ओके बेडरूम के बाजों में जाए तो हम 3 feet के door से एंटर करते हैं तो हमारा master bedroom master bedroom का size है हमारा 11 feet by 11 feet ज्योंकि मैंने same size दिया है क्योंकि हमारी space उठनी है okay master bedroom हो गया है इसके ventilation के लिए हमने यहां पे 2 feet के window provided की है master bedroom है यानी हमारा attached WC plus बात है यानी attached toilet प्लस बातरूम हमारा attached रहेगा जिसका size है हमारा 4 feet 6 inch by 8 feet 6 inch का फिल्कुल perfect size है और इसके ventilation के लिए हमने यहां पे 1 feet 6 inch का window provided किया है और जो हमा हमारा OTS है यानी open to sky आपको यहां wall रखना है तो आप रख सकते हैं आपको 3D video में और clear हो जाएगा open to sky आपको यहां पे हवा के लिए बिल्कुल कोई problem नहीं होगा के गाइस आपको अगर screenshot लेना है तो आप ले सकते हैं क्योंकि हमारा सिर्फ सामने front में open है तो और आगे नेक्स वीडियो में आपको मैं इसका elevation design भी लिखा दूँगा ओके तो गाइस थैंक्यों गाइस पर वाचिंग दिस वीडियो प्लेस लाइक शेर कमेंट एंड सब्सक्राइब तो मैं चैनल और गाइस कमेंट करना आपको आगे आपको और कैसा चाहिए कौन से साइस का प्लान चाहिए तो थैंक्यों गाइस